सो, आज की इस video par main aapko दिखाने वाला हूँ इस तरीके का ट्रेंडिंग रील वीडियो कैसे आप एडिट कर सकते हो, बना सकते हो। स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज़ों को मैं आपको बताने वाला हूँ। जैसे इस टाइप का ब्लर इफेक्ट आप अपनी वीडियोस पे कैसे ऐड कर सकते हो, थ्री लेयर वाली एडिटिंग आप कैसे कर सकते हो, हर एक चीज़ डिटेल में मैं आपको बता दूंगा। बस आप वीडियो को लास्ट तक देख लेना और बिना टाइम वेस्ट के वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को एडिट करने के लिए हम यूज़ करने वाले हैं vn editor. सो सबसे पहले vn editor को ओपन कर लेंगे, उसके बाद प्लस वाले बटन के ऊपर क्लिक करेंगे, न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक करके आपको अपनी वीडियो को सेलेक्ट करके जस्ट ऐड कर लेना होगा, ठीक है। वीडियो ऐड कर देना। Then उसके बाद आप यहाँ पे एडिटिंग कर सकते हो। मैं अपनी वीडियो को आपको दिखाता हूँ, बिल्कुल नॉर्मल सी वीडियो, कुछ भी यहाँ पे एडिटिंग नहीं किया गया है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे आपको ये दिखाने वाला हूँ कि आप slow motion कैसे कर सकते हो, उसके बाद सेक इफेक्ट कैसे अप्लाई कर सकते हो, फिर उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा थ्री लेयर वाली वीडियो आप कैसे बना सकते हो। Then उसके बाद हम जानेंगे कि इसमें ब्लर इफेक्ट कैसे ऐड कर सकते हैं, ठीक है। सभी को स्टेप बाय स्टेप हम करने वाले हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि slow motion कैसे किया जाता है। तो slow motion करने के लिए आपको अपनी वीडियो के ऊपर क्लिक करना है, उसके बाद स्पीड के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको कर्व मिल जाएंगे। तो जो पार्ट आप स्लो करना चाहोगे उस वाले पॉइंट को नीचे कर देना, ठीक है। सपोज आपको यहाँ पे स्लो करना है तो यहाँ वाला जो पॉइंट होगा उसे आप नीचे कर देना। कहीं पे अगर आपको पॉइंट्स ना दिखे, फॉर एग्जांपल यहाँ पॉइंट नहीं है और मुझे यहाँ अगर स्लो करना है तो आप यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करके रखना, ऐड स्टोरी के ऊपर क्लिक करके जस्ट इसे नीचे कर देना, ठीक है। तो इस तरीके से आप स्लो कर सकते हो। सो जहाँ पे आपको स्लो करने की रिक्वायरमेंट होगी आप वहाँ वहाँ पे स्लो कर लेना। तो मैं स्टार्टिंग में थोड़ा नॉर्मल रहने देता हूँ, उसके बाद यहाँ पे थोड़ा थोड़ा सा हम स्लो कर देते हैं, ठीक है। मीन्स स्टार्टिंग में नॉर्मल रहेगा, उसके बाद वाले पार्ट्स थोड़े से स्लो हो जाएंगे, जो कि देखने में अच्छा लग रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आप कर सकते हो। या फिर कहीं पे अगर आपको फास्ट करने का मन हो, फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम थोड़ा ज़्यादा स्लो कर देते हैं और इसे थोड़ा सा फास्ट कर देते हैं, तो कुछ इस तरीके का हमारा इफेक्ट क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। ओके, तो इस तरीके से करके आपको जैसा रिक्वायर्ड होगा उस तरीके से आप slow motion कर लेना, then just आपको डन कर देना है। ओके, तो ये slow motion वाला टॉपिक तो हमारे कवर हो चुका। Now सेक इफेक्ट की बात आती है तो सेक इफेक्ट हम अपनी वीडियोस के ऊपर दो तरीके से ऐड कर सकते हैं और सेक इफेक्ट वहाँ पे ऐड करना अच्छा होगा ना जहाँ पे आपका slow motion स्टार्ट हुआ हो, ठीक है। जैसे कि स्टार्टिंग में तो हमारा नॉर्मल था, अब यहाँ पे ये स्लो हो रहा है, ठीक है। तो अगर यहाँ हम सेक इफेक्ट ऐड कर देना तो वीडियो हमारी काफ़ी कमाल के बन जाएगी, ठीक है। तो सेक इफेक्ट अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आप वीडियो को स्प्लिट कर देना, स्प्लिट करना ही पड़ेगा आपको, तभी दोनों तरीके से आप सेक इफेक्ट ऐड कर सकते हो, ठीक है। स्प्लिट कर देना, then transition के ऊपर आपको क्लिक करना, यहाँ पे काफ़ी सारे आपको सेक इफेक्ट मिल जाएंगे, जैसे कि ये जूम वाला देख सकते हो, कुछ ऐसा मिलेगा।
फिर यहाँ पे ये वाला जो काफ़ी ट्रेंड पे, बस इसका ड्यूरेशन आप कम कर देना तो देख सकते हो ये वाला सेक इफेक्ट बन गया, ठीक है। तो इनमें से किसी को आप यूज़ कर सकते हो, या फिर आपको यहाँ पे एफएक्स में भी बहुत सारे सेक इफेक्ट मिल जाते हैं। फॉर एग्जांपल आप अगर इधर आओगे तो आपको जूम इन मिलेगा, जीटेल मिलेगा, ठीक है। तो इनमें से किसी को आप यूज़ करना, जैसे कि मैं जूम इन को करता हूँ और इसे स्टार्टिंग में ऐड करके जस्ट डन कर देता हूँ, तो आप देख पाओगे कुछ इस तरीके का हमारे यहाँ पे सेक इफेक्ट बन गया, ठीक है। तो इस तरीके से आपको जस्ट ऐड करना है। फिर अगर कहीं पे आपको सेक इफेक्ट ऐड करने का मन करे तो आपको जस्ट सिंपली सा वहाँ पे स्प्लिट कर देना, ट्रांजिशन से जाके कोई सेक इफेक्ट को यूज़ कर सकते हो, या फिर एफएक्स के ऊपर आप जाना एंड यहाँ से कोई सेक इफेक्ट को यूज़ कर लेना। इस बार जीटेल को यूज़ कर लेते हैं, और आगे आप जाओगे तो और, और यहाँ पे आपको इफेक्ट्स मिल जाएंगे, ठीक है। जैसे कि ये वाला फिर देख सकते हो। फिलहाल मैं जीटेल को यूज़ करता हूँ, ये वाला काफ़ी ट्रेंड पे है और इसे स्टार्टिंग में रख देंगे एंड डन कर देंगे। तो आप देख पाओगे यहाँ पे हमारा सेक इफेक्ट भी अप्लाई हो चुका। तो इस तरीके से आप मल्टीपल प्लेसेस पे भी सेक इफेक्ट को अप्लाई कर सकते हो। और वीडियो के लास्ट में एक ये वाटर मार्क टाइप का रहता है जो कि बिल्कुल वेस्ट है, तो इसे आप इस तरीके से ऊपर कर दोगे हट जाएगा, या फिर डिलीट कर देना। ओके, नाउ थ्री लेयर वाली वीडियो एडिटिंग। तो थ्री लेयर वाली वीडियो एडिटिंग करने के लिए सबसे पहले आप अपनी वीडियो के ऊपर क्लिक कर लो, ठीक है। एंड यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना होगा, आपके सामने एक फॉरवर्ड का ऑप्शन आएगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना। देन अपनी वीडियो को आप यहाँ पे पूरा स्क्रीन में फिक्स कर सकते हो, तो इसके ऊपर क्लिक करेंगे, इसे पूरा स्क्रीन में फिल कर देंगे। मैनुअली भी कर सकते हैं या फिर जस्ट यहाँ पे आपको फिल एंड फिट का एक ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर जाके जस्ट हम यहाँ से सेलेक्ट करके भी कर सकते हैं, ठीक है। नाउ यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है एंड मास्किंग के ऊपर आके जस्ट मिरर को आपको सेलेक्ट कर लेना है। देन जो पार्ट आपको दिखाना होगा अपनी वीडियो में उस वाले पार्ट को स्पेशली आप यहाँ से शो कर सकते हो, ठीक है। वहाँ पे आप इसे सेलेक्ट कर लेना, ऊपर नीचे जो भी आप दिखाना चाहते हो कर लेना। उसके बाद जस्ट आपको डन कर देना है। देन इसे अच्छे तरीके से आपको जस्ट ऊपर में पूरे तरीके से फिल कर देना है, ठीक है। देन इसी को आपको जस्ट दो बार डुप्लीकेट करना होगा, ओके। तो आपको डुप्लीकेट का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना और दो बार इसे डुप्लीकेट करके देन उसके बाद इन सभी को आप एडजस्ट कर सकते हो। तो नीचे ला ला के इन्हें हम एडजस्ट कर लेंगे। नाउ अगर इस तरीके का ब्लैक ब्लैक आपके वीडियो में आता है तो आप वीडियो के ऊपर क्लिक करना, मास्किंग के ऊपर आप फिर से चले जाना और यहाँ से जस्ट आप थोड़ा सा इसे ऊपर नीचे कर दोगे, एडजस्ट कर देना तो ये सही हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से करके आप यहाँ पे जस्ट इसे क्रिएट कर सकते हो, मीन्स थ्री लेयर वाली। अगर आपको इसे फ्लिप करना है, मीन्स बीच वाला जो होता है वो थोड़ा सा फ्लिप रहता है, ठीक है। तो आप सिंपली से वीडियो के ऊपर क्लिक करना एंड उसके बाद आपको यहाँ स्क्रॉल करके मिरर का एक ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना तो कुछ इस तरीके से फ्लिप हो जाएगा, ठीक है। और इस तरीके का ना काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड पे, तो ये आप जरूर से करना। तो इस तरीके से हम यहाँ पे थ्री लेयर वाली वीडियो बना सकते हैं, बन जाए। देन उसके बाद हम इसे एक्सपोर्ट कर लेंगे। ऑलमोस्ट सारा एडिटिंग तो हमने यहाँ पे कर ही लिया है, तो सिंपली से एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक कर लेते हैं। रेजुलेशन को जस्ट यहाँ पे थाउजेंड एटी सेलेक्ट कर लेना आप और फ्रेम रेट को बढ़ा देना क्योंकि slow motion किया है हमने। देन उसके बाद बीट रेट को आप थर्टी के आसपास रख सकते हो, उसके बाद एक्सपोर्ट कर देना, ठीक है।
अब हमें वीटा एप्लीकेशन को ओपन करना है एंड वीटा ऐप को ओपन करके आप इसका जो वाटरमार्क वाला सिस्टम होता है ना उसे ऑफ कर देना, ठीक है। मतलब सेटिंग पे आपको आना होगा एंड यहाँ से जो इनेबल रहता है इसे जस्ट आप डिसेबल कर देना, ठीक है, ताकि वाटरमार्क ना आए। उसके बाद आप जस्ट प्लस वाले बटन के ऊपर क्लिक करना एंड यहाँ पे अपनी वीडियो को आपको सेलेक्ट करना है जो अभी आपने बनाया है, तो इस वाली वीडियो को सेलेक्ट करेंगे एंड जस्ट ऐड कर लेंगे, ठीक है। वीडियो ऐड हो चुका। अब उसके बाद आपको जस्ट इफेक्ट ऐड करने के लिए इफेक्ट वाले सेक्शन के ऊपर जाना है, इफेक्ट के ऊपर फिर से आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको एक बिलिंग का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आपको चले जाना। देन उसके बाद आपको जस्ट यहाँ पे हेलो ब्लर का एक इफेक्ट मिल जाएगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना एंड डन कर देना, ठीक है। डन करने के बाद इसे आप कम ज़्यादा कर सकते हो, मतलब जितना दूर तक रखना चाहते हो उतना दूर तक आप रख सकते हो। और आप यहाँ पे देख पाओगे ये जो हमारा ब्लर इफेक्ट है वो ऐड हो चुका। साथ ही में हमने जितना भी एडिटिंग किया था, means slow motion, shake effect, three layer वाली एडिटिंग, सारा चीज़ यहाँ पे हमें मिल जा रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से करके आप जस्ट ये वीडियो को एडिट कर सकते हो। काफ़ी ईजी होता है इसे एडिट करना। अगर आपने वीडियो को थोड़ा सा ध्यान से देखा है तो आपको हर एक स्टेप समझ आ चुका होगा। अब इसे हमें अपने डिवाइस में सेव करना होगा, तो जस्ट एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक कर देंगे और हमारे डिवाइस में ये वाला जो वीडियो होगा वो सेव हो जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।